डायरेक्ट आ जाएगा कि भाई हॉर्स शू शेप न्यूक्लियस कौन सी व्हाइट ब्लड सेल का होता है, या फिर किडनी शेप्ड न्यूक्लियस कौन सी व्हाइट ब्लड सेल्स का होता है। तो इस चीज को रट लो, समझ लो, याद कर लो। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं सत्यम शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल OXYTOCIN CLASSES पर। फ्रेंड्स, DSSSB की वैकेंसी आ चुकी है, आप सभी लोगों को पता चल चुका होगा, और हमारा NORCET 6 जो अप्रैल में होगा वो भी फिक्स है। DSSSB में दोस्तों 1500 से भी ज़्यादा पोस्ट हैं, 13 फरवरी से जिसके फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे। काफ़ी टाइम बाद मैं वीडियो ला रहा हूं, बट अब मेन हमारा फोकस किस पे रहेगा, DSSSB पे। वैसे तो दोनों का सेम है, नॉन नर्सिंग NORCET में भी आएगा, नॉन नर्सिंग हमारा DSSSB में भी आएगा। DSSSB में ज़्यादा पोर्शन है नॉन नर्सिंग का, तो उस पर भी हम अच्छा खासा ध्यान देंगे। आज से मैं शुरू कर रहा हूँ, काफ़ी गैप हो गया था, बट अब से रेगुलर वीडियोज़ लाने की पूरी कोशिश करूँगा और बिना टाइम वेस्ट करे अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड करूँगा। आज की हमारी दोस्तों जो पहली क्लास रहेगी वो रहेगी एक छोटा सा topic है WBCs, यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स, जिनको और हम क्या कहते हैं, LEUKOCYTES कहते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन आ जाएगा कि भाई LEUKOCYTES हम और किसको कहते हैं, ऑप्शन में मिल जाएगा RBC, WBC, platelet. तो आपको पता होना चाहिए, बहुत सिंपल है कि भाई हम WBCs को और किस नाम से जानते हैं, LEUKOCYTES के नाम से। इसमें से क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी तरीके के आते हैं, जैसे कि आपके सामने ऑप्शंस दे देंगे कि भाई इनमें से ग्रेनुलोसाइट्स कौन सी हैं, ए ग्रेनुलोसाइट्स कौन सी हैं, जो अंदर इनका सब डिवीजन है न्यूट्रोफिल्स, इजोनोफिल्स, बेसोफिल्स, इनका ये पूछ लेगा कि सबसे ज़्यादा नंबर में कौन सी होती हैं, सबसे बड़ा साइज किसका है, सबसे छोटा साइज किसका है, कौन कब एक्टिवेट होगी। ये सारी चीज़ हम इस छोटी सी वीडियो में कवर करेंगे, जिसमें से आपका बिल्कुल सिंपल सा एक लाइन का एक क्वेश्चन आपका सिक्योर हो सकता है। पिछले 2023 में एक दो एग्जाम में इससे क्वेश्चन आ चुके हैं, इसीलिए ये एक इंपॉर्टेंट topic है। तो बिल्कुल भी टाइम ना वेस्ट करते हुए फटाफट से स्टार्ट करते हैं दोस्तों हम अपना आज का topic, जो कि क्या है, व्हाइट ब्लड सेल्स। आज से दोस्तों प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, आप लोगों के पास काफ़ी टाइम है। अप्रैल में होगा NORCET, उसी के लिए हमारे पास 2-3 महीने हैं, और DSSSB में अभी लगभग 5-6 महीने तो मिनिमम लग जाएंगे एग्जाम होने में, उससे ज़्यादा टाइम भी लग सकता है। तो ऐसे मौके बार-बार नहीं मिलेंगे, तैयारी आज से स्टार्ट कर दो। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का topic हमारा व्हाइट ब्लड सेल्स। बिल्कुल सिंपल बेसिक से स्टार्ट करेंगे दोस्तों। जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूं कि भाई WBC white blood cells का दूसरा नाम क्या है, LEUKOCYTES। LEUKOCYTES को ही हम व्हाइट ब्लड सेल्स कहते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है भाई, हमारे ब्लड में नॉर्मल काउंट कितना होता है व्हाइट ब्लड सेल्स का, बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्क करके कहीं पे नोट कर लेना। तो भाई हमारा नॉर्मल काउंट कितना है, 4.5 से 11,000 पर माइक्रोलीटर, ये हमारी नॉर्मल रेंज होती है। आपको कहीं पे 4 से 11,000 भी मिल जाएगा या 4.5 से 11,000 भी मिल जाएगा। आप सिंपल याद रखना, 4 से 11,000 पर माइक्रोलीटर ये हमारे WBC की नॉर्मल काउंट है। अगला पॉइंट हमारा कि भाई लाइफ स्पैन कितना होता है, व्हाइट ब्लड सेल्स का लाइफ स्पैन कितना होता है, वो है दोस्तों 8 से 15 दिन। 8 से 15 दिन ही जिंदा रह सकती हैं हमारी व्हाइट ब्लड सेल्स, जिसके बाद ये मर जाती हैं और नई नई हमारी प्रोड्यूस होती रहती हैं। तो नॉर्मल काउंट हमें पता चल गया और लाइफ स्पैन पता चल गया हमें किसका, व्हाइट ब्लड सेल्स का। उसके बाद दोस्तों डब्ल्यू बी सीज को हमने डिवाइड करा हुआ है दो पार्ट में, एक होते हैं ग्रेन्युलोसाइट्स और एक होते हैं ए ग्रेन्युलोसाइट्स। इसको सिंपल सा आप बस इतना समझो कि भाई जो हमारी, अ, व्हाइट ब्लड सेल्स हैं उनके अंदर साइटोप्लाज्म होता है, उस साइटोप्लाज्म में जो फ्लूइड है उसके अंदर छोटे-छोटे ग्रेन्यूल्स रहते हैं। ग्रेन्यूल्स का मतलब ये समझ लो उसमें कुछ भी फील्ड एक सब्सटेंस, कुछ कोई सब्सटेंस फील्ड है उन ग्रेन्यूल्स में, तो जिस सेल के अंदर वो ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होंगे उनको हमने क्या बोल दिया, ग्रेन्युलोसाइट्स, और जिसके अंदर वो नहीं रहेंगे, एब्सेंट होंगे, उनको हमने क्या कह दिया, ए ग्रेन्युलोसाइट्स। इसके बेस पे दोस्तों हमने डिवाइड करे हुए हैं और जो इनके सेल्स है और इसी बेस पे हमने डिवाइड करा हुआ है। जैसे कि ग्रेन्युलोसाइट्स के अंदर तीन तरीके की सेल्स आती हैं, न्यूट्रोफिल्स, इजोनोफिल्स और बेसोफिल्स। इन तीनों के अंदर ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होंगे। लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स जो कि ए ग्रेन्युलोसाइट्स के सब टाइप हैं, इनके अंदर ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट नहीं होंगे। सिंपल सा डिवीजन है। अब क्वेश्चन कहां से आएगा, आपके सामने तीन ये रख दिए और एक ऑप्शन इसमें से उठा दिए, चार ऑप्शन रख दिए, फिर पूछ लेगा इनमें से कौन सी ए ग्रेन्युलोसाइट है, तो आपको पता होगा कि भाई लिम्फोसाइट्स ए ग्रेन्युलोसाइट के अंदर थी, तभी आपका ऑप्शन करेक्ट होगा वो। या फिर ऐसे पूछ लेगा, सेम यही चार ऑप्शन दे देगा और उनमें से पूछ लेगा कि भाई इनमें से कौन सी ग्रेन्युलोसाइट नहीं है, किसी भी तरीके से पूछ सकता है। बस आपको ये छोटा सा चार्ट ध्यान रखना है कि भाई तीन हमारी ग्रेन्युलोसाइट थी और दो हमारी ए ग्रेन्युलोसाइट थी। तीन कौन कौन सी हैं, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, न्यूट्रोफिल्स, इजोनोफिल्स और बेसोफिल्स, ये हमारी ग्रेन्युलोसाइट है। और लिम्फोसाइट और मोनोसाइट हमारी कैसी है, ए ग्रेन्युलोसाइट। बात करूं अगर दोस्तों इन तीनों की, इनके नाम क्यों रखे गए हैं ऐसे, न्यूट्रोफिल्स यानी कि न्यूट्रल, ना ही ये हमें एसिडिक डाई में दिखेंगी ना ही हमें ये बेसिक डाई में दिखेगी, इसलिए इसका नाम रखा गया है क्या, न्यूट्रोफिल्स। इजोनोफिल्स का नाम इसलिए रखा गया है दोस्तों क्योंकि ये हमारी एसिडिक डाई में दिखती हैं, red orange, red orange colour की हमें विजिबल होंगी, इसीलिए इनका नाम क्या है, इसोनोफिल्स। बेस, बेस आ रहा है सामने, इसलिए नाम से ही समझ जाओ आप, ये हमें बेसिक डाई में विजिबल होंगी, ये हमें ब्लू पर्पल कलर की विजिबिलिटी देती हैं, इसीलिए इनका नाम है क्या, बेसोफिल्स। इतना डीप क्वेश्चन नहीं आएगा बट फिर भी मैं बता रहा हूं आपको, इंपॉर्टेंट यहाँ पे यही है इस चार्ट में, एक तो हमारी ये नॉर्मल वैल्यूज, दूसरा कि भाई कौन सी ग्रेन्युलोसाइट है और कौन सी ए ग्रेन्युलोसाइट है। आगे दोस्तों अब मैं एक चार्ट के मेथड से आपको पढ़ाऊंगा जिसमें से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस अराइज होते हैं, तो फटाफट से उस चार्ट को देखते हैं। उसको आपको बस कुछ नहीं करना है, चार पांच बार ड्रॉ करके देखना है। जब आप वो चार्ट खुद से ड्रॉ करने लग जाओगे बिना देखे बिना हेल्प लिए, तब आप समझ जाना आपको चीजें याद हो गई हैं और एग्जाम में अगर क्वेश्चन आएगा तो आप फटाक से उसका सही आंसर कर सकते हो।
अब फ्रेंड्स जो आपके सामने ये चार्ट बना हुआ है, मैक्सिमम हमारे WBC से जो भी क्वेश्चन रिपीट हुए हैं इस चार्ट में से ही रिपीट हुए हैं, या फिर इससे पहले जो मैंने आपको बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था उसमें से ही सबसे ज़्यादा क्वेश्चन हमारे आए हुए हैं। तो फटाफट से दोस्तों इस चार्ट को पढ़ते हैं। अगर आप लोगों को ये चार्ट लर्न हो गया, वैसे इतनी बड़ी बात नहीं है, इस चार्ट को एक बार समझ के उसके बाद अगर आप ड्रॉ करोगे इसको 3 बार, 4 बार, 5 बार, बिना देखे जब आप इस चार्ट को ड्रॉ करने लग जाओगे तब आप समझ लेना कि भाई हाँ, आपका एक भी इसमें से क्वेश्चन अगर आएगा तो वो गलत नहीं होगा। स्पेशल मैं मार्क करा दूंगा जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले दोस्तों मैंने यहाँ पे सारी सेल्स लिखी हुई हैं, सबको अब मैं एक साथ लिख रहा हूँ, ग्रेनुलोसाइट और agranulocyte, neutrophils, eosinophils, basophils, lymphocytes and अपनी मोनोसाइट्स। सबसे पहले अगर मैंने पहला पॉइंट क्या लिया है, पहला पैरामीटर क्या है हमारा, परसेंट। भाई कौन सी सेल कितने अमाउंट में प्रेजेंट है। तो सबसे पहले न्यूट्रोफिल्स दोस्तों, जो हमारी टोटल व्हाइट ब्लड सेल्स हैं उनका 60 टू 70% कंट्रीब्यूशन कौन देती है, न्यूट्रोफिल्स। 60 से 70% हमारी WBCs कौन सी हैं दोस्तों, न्यूट्रोफिल्स। उसके बाद अगर मैं बात करूं इजोनोफिल्स, 2 से 4% हमारी इजोनोफिल्स होती हैं। बेसोफिल्स होती हैं हमारी सबसे कम, 1% से भी कम इनकी मात्रा है, इनका अमाउंट है, ये अपना कंट्रीब्यूशन देती हैं व्हाइट ब्लड सेल्स में। तो सबसे कम कौन सी है, बेसोफिल्स। लिम्फोसाइट्स की बात करूं दोस्तों, ये होती है हमारी 20 से 25% टोटल व्हाइट ब्लड सेल्स की 20 से 25% हमारी कौन सी हैं, लिम्फोसाइट्स। मोनोसाइट्स होती हैं दोस्तों हमारी 3 से 8%। अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, इसमें से क्वेश्चन क्या बनेगा, दो क्वेश्चन बनेंगे इसमें से हमारे जो कि सबसे मेन है। सबसे पहले कि भाई सबसे ज्यादा कौन सी होती है, तो इसको एक बार आप मार्क कर लेना, स्टार लगा लेना कि भाई सबसे ज्यादा हमारी कौन सी होती है, न्यूट्रोफिल्स। अगर बात करी जाए कि भाई WBCs में से सबसे ज्यादा कौन सी सेल्स होती हैं, तब आपको करेक्ट आंसर क्या लगाना है, न्यूट्रोफिल्स। दूसरा हमारा भाई हमसे ज्यादा पूछ सकता है तो हमसे ये भी पूछेगा कि भाई सबसे कम कौन सी होती है, जिसके ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है जिपमर में या फिर उसी के आसपास कोई सा एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन आया था कि भाई बेसोफिल्स, ये साफ साफ पूछा हुआ था बेसोफिल्स का काउंट कितना होता है। ऑप्शंस में ऐसे ही सभी ऑप्शन दिए हुए थे। तो आपको दोस्तों 1% से भी कम अमाउंट होता है हमारा बेसोफिल्स का। तो ये बातें आपको स्टार लगा लेनी है, ये बातें आपको ध्यान रखनी है। पहला पैरामीटर हमारा कवर हो गया है। दूसरा अगर मैं बात करूं दोस्तों साइज कि भाई डायमीटर इसका कितना होता है इन सेल्स का, तो सबसे पहले दोस्तों न्यूट्रोफिल्स होती है हमारी 10 से 12 माइक्रोमीटर, 10 से 12 माइक्रोमीटर इसका डायमीटर होता है। जैसे कि भाई अगर ये सेल है तो इसकी यहां से लेके यहां तक की लेंथ कितनी है, तो न्यूट्रोफिल्स की होती है 10 से 12 माइक्रोमीटर।
इजोनोफिल्स की भी सेम है, 10 से 12 के लगभग ही इनका भी डायमीटर होता है माइक्रोमीटर। तीसरी है बेसोफिल्स, 12 से 15 माइक्रोमीटर। ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि सभी की वैल्यू लगभग सेम है। अगर मैं बात करूं दोस्तों लिम्फोसाइट्स की, लिम्फोसाइट्स दोस्तों दो तरीके की होती हैं, स्मॉल लिम्फोसाइट्स और लार्ज लिम्फोसाइट्स। इनका साइज कितना है दोस्तों, स्मॉल वाली का होता है 7 से 10 माइक्रोमीटर और जो लार्ज वाली है उनका होता है 10 से 15 सेंटी, उनका होता है 10 से 15 माइक्रोमीटर। लास्ट में अगर मैं बात करूं दोस्तों मोनोसाइट्स, मोनोसाइट्स दोस्तों सबसे बड़ी होती हैं, 20 से 25 माइक्रोमीटर इनका डायमीटर होता है। अब इस पैरामीटर से भी दो क्वेश्चन अराइज हो रहे हैं हमारे कि भाई सबसे बड़ी व्हाइट ब्लड सेल कौन सी होती है और सबसे छोटी व्हाइट ब्लड सेल कौन सी होती है। यहां पे फ्रेंड्स मैंने इनकी वैल्यू, इनके नंबर्स की बात करी है कि कौन सी कितनी ज्यादा प्रेजेंट है, कौन सी कितनी कम प्रेजेंट है। अब यहां पे साइज की बात हो रही है कि कौन सी बड़ी है और कौन सी छोटी है। तो सबसे बड़ी है दोस्तों, इस पे भी मार्क कर लेना, लार्जेस्ट। सबसे बड़ी जो हमारी WBC है वो कौन सी है, मोनोसाइट्स। और सबसे छोटी हमारी कौन सी है WBC, वो है हमारी लिम्फोसाइट्स, स्मॉलेस्ट। ये दोनों चीज इसमें इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस आए हुए हैं इसीलिए इसका ध्यान रखना। सबसे बड़ी कौन सी है, मोनोसाइट, और सबसे छोटी कौन सी है हमारी लिम्फोसाइट्स। तीसरा पैरामीटर है दोस्तों हमारा, जो कि क्या है, टाइप ऑफ न्यूक्लियस। भाई जो सेल के अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट है उसका स्ट्रक्चर किस तरीके का है, इस पे भी बहुत ज्यादा क्वेश्चन आए हुए हैं। सबसे पहले वही हम न्यूट्रोफिल से स्टार्ट करेंगे। मल्टी लोब्ड न्यूक्लियस होता है। न्यूट्रोफिल जो सेल्स हैं उनके अंदर जो न्यूक्लियस है वो कैसा होता है दोस्तों, मल्टी लोब्ड। जो न्यूक्लियस है उसके बहुत सारे ऐसे लोब बने हुए होंगे, ठीक है, इसलिए उसको हम क्या कह रहे हैं, मल्टी लोब्ड न्यूक्लियस। इजोनोफिल्स की बात करूं दोस्तों, ये होता है कैसा, बाई लोब्ड। इसको याद रख लेना कि भैया सेकंड नंबर पे थी, सेकंड यानी कि टू, और बाई का मतलब भी टू ही होता है, तो ऐसे ध्यान रख लेना कि भाई बाई लोब्ड न्यूक्लियस किसका होता है, इजोनोफिल्स पे, जो हमने चार्ट में सेकंड नंबर पे पढ़ा था। भाई दो के बाद तीन आता है तो ये भी याद हो जाएगा। बेसोफिल्स, बेसोफिल्स का न्यूक्लियस कैसा होता है, ट्राई लोब्ड, तीन लोब होंगे उसके न्यूक्लियस में, तीन स्ट्रक्चर ऐसे अराइज हो रखे होंगे, किसमें, बेसोफिल्स के न्यूक्लियस में। अगर मैं बात करूं लिम्फोसाइट्स की, इसका दोस्तों सर्कुलर है, सर्कुलर न्यूक्लियस होता है, बस एक ऐसे सर्कल सा रहेगा, जो न्यूक्लियस है वो इस शेप में प्रेजेंट रहेगा। इसके बाद लास्ट और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है हमारा, मोनोसाइट्स। मोनोसाइट्स का इसके न्यूक्लियस के ऊपर सौ बार क्वेश्चन आ चुका होगा, हजारों बार क्वेश्चन आ चुका होगा, ये मान लो आप, इतना इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट आ जाएगा कि भाई हॉर्स शू शेप न्यूक्लियस कौन सी व्हाइट ब्लड सेल का होता है, या फिर किडनी शेप्ड न्यूक्लियस कौन सी व्हाइट ब्लड सेल्स का होता है। तो इस चीज को रट लो, समझ लो, याद कर लो कि भाई जो हमारी मोनोसाइट्स हैं उनका न्यूक्लियस कैसा होगा, देखो ऐसा जो घोड़े के शू होते हैं, जो खुर होते हैं, वो किस शेप के होते हैं? वो भी इसी शेप के होते हैं। तो ध्यान रखना, किडनी भी ऐसी होती है हमारी दिखती है, तो किडनी का नाम आ जाए या फिर हॉर्स शू शेप न्यूक्लियस आ जाए तो आपको आंख बंद करके किस पे टिक लगाना है? मोनोसाइट्स पे। इनमें से सभी बहुत इंपॉर्टेंट है, इनमें से कोई एक या दो इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सारे इंपॉर्टेंट है। सर्कुलर पे क्वेश्चन आ जाएगा कि भाई सर्कुलर न्यूक्लियस हमारा किसका होता है, तो आपको याद होना चाहिए लिम्फोसाइट का होता है। बाइलोब्ड आपको याद होगा कि सेकंड नंबर पे पढ़ा था इजोनोफिल्स, ट्राइलोब्ड थर्ड नंबर पे पढ़ा था हमने बेसोफिल्स, और जो हमारा न्यूट्रोफिल्स है उसका कैसा है, मल्टीलोब्ड है, दो से ज्यादा स्ट्रक्चर अराइज हो रखे हैं उसके न्यूक्लियस में, इसलिए उसको हम क्या कह रहे हैं, मल्टीलोब्ड। लास्ट दोस्तों हमारा पैरामीटर क्या है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस चार्ट में एक एक चीज लिखी हुई बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन जरूर फंसेगा। आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स करोगे तब भी आपको इस चार्ट से बहुत ज्यादा हेल्प मिलने वाली है। और इसको याद करना कोई बड़ी बात नहीं है, आप इसको सिंपल ड्रॉ करोगे तीन बार, चार बार, पांच बार, तो ये आपको चीजें लर्न हो जाएंगी। अगर वैसे समझ नहीं पाओगे ना तो आप वैसे भी लर्न हो जाएगी कि भाई हाँ पहली लाइन में ये वाली चीजें थी, दूसरी लाइन में ये थी, तीसरी में ये थी, ऐसे करके आपको लर्न हो जाएगी। लास्ट पैरामीटर की बात करूं दोस्तों, एक्टिवेट इन कंडीशन, भाई कौन सी कंडीशन में कौन सी WBC एक्टिवेट होती है। सबसे पहले न्यूट्रोफिल्स कब एक्टिवेट होंगी, जब भी कोई बैक्टीरियल इंफेक्शन होगा, फंगल इंफेक्शन होगा, तब हमारी कौन सी सेल सबसे ज्यादा एक्टिवेट होगी, न्यूट्रोफिल्स। अगर मैं बात करूं कि भाई ये और क्या फंक्शन करती है, फैगोसाइटोसिस का भी काम करती है न्यूट्रोफिल्स। फैगोसाइटोसिस क्या होता है कि भाई जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है न्यूट्रोफिल्स की, वो किसी अदर पार्टिकल को उसको एंगल्फ कर लेती है अपने अंदर, अपने अंदर उसको एंगल्फ कर लेगी, उसी प्रोसेस को क्या कहते हैं, फैगोसाइटोसिस। एंगल्फ का मतलब क्या होता है, अपने अंदर ले लेना। वो सेल जो वॉल है वो ऐसे शेप बना के उस चीज को अपने अंदर कंज्यूम कर लेगी, तो वही क्या फंक्शन है हमारा, फैगोसाइटोसिस। कोई भी फॉरेन पार्टिकल होगा जो हार्मफुल होगा उसको ये हमारी न्यूट्रोफिल्स अपने अंदर कंज्यूम कर लेती है और उसको डिस्ट्रॉय कर देती है। तो ये हमारे फंक्शन हो गए किसके, न्यूट्रोफिल्स के। बैक्टीरियल इन्फेक्शन का कहीं भी नाम आ जाए, फंगल इन्फेक्शन का नाम आ जाए, तो आपको किस पे टिक लगाना है कि भाई कौन सी सेल एक्टिवेट होगी, न्यूट्रोफिल्स हमारी एक्टिवेट होगी। दूसरी हमारी दोस्तों इजोनोफिल्स। इजोनोफिल्स कब एक्टिवेट होती हैं, एलर्जिक रिएक्शन में या फिर पैरासाइटिक रिएक्शन में। ध्यान रखना, कोई भी एलर्जिक रिएक्शन होगा या कोई पैरासाइट का इन्फेक्शन हुआ है उसकी वजह से कोई दिक्कत हो रही है, तब हमारी कौन सी सेल एक्टिवेट हो रही है, इजोनोफिल्स वहां पे एक्टिवेट हो रही है। तीसरा दोस्तों हमारा जो बेसोफिल्स हैं वो कब एक्टिवेट होंगी, वो होंगी दोस्तों इन्फ्लामेशन वाली कंडीशन में। इन्फ्लामेशन करवाती है कौन सी, हमारी बेसोफिल्स। और एक और इंपॉर्टेंट जिस पे आपको स्टार लगाना है कि भाई जो हिस्टामिन है वो कौन सिक्रीट करती है, बेसोफिल्स, मैंने आपको बताया था कि भाई ये ग्रेन्युलोसाइट के अंदर हैं, तो जो ग्रेन्यूल्स हैं उनके अंदर जो सब्सटेंस भरा हुआ है वहीं से रिलीज होगा क्या हमारा हिस्टामिन। तो ध्यान रखना, इन्फ्लामेशन कौन करा रहा होगा, बेसोफिल्स करा रहे होंगे। कोई भी इंफेक्शन होगा तो कोई इन्फ्लामेशन करा रहा है, हमें एक साइन दे रहा है, इंडिकेट कर रहा है कि भाई कुछ इन्फेक्शन हुआ है, तो ये काम किसका है, हमारा बेसोफिल्स का काम है। ध्यान रखना, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। हिस्टामिन को अलग से स्टार मार्क करके लिख लेना, क्वेश्चन आ जाएगा डायरेक्टली कि भाई हिस्टामिन कौन सी डब्ल्यूबीसी रिलीज करती है, तो ध्यान रखना कौन सी सेल रिलीज कर रही है, बेसोफिल्स। थर्ड फोर्थ नंबर पे दोस्तों हमारी कौन सी, लिम्फोसाइट्स। ये कब एक्टिवेट हो रही है, वायरल इंफेक्शन में। स्टार लगा लो, वायरल इंफेक्शन में कौन सी सेल एक्टिवेट होती हैं, लिम्फोसाइट्स। या फिर इम्यून रेस्पॉन्स के लिए कौन सी सेल रेस्पॉन्सिबल है, वो भी हमारी कौन सी है, लिम्फोसाइट्स। और एक और स्टार लगाने वाला पॉइंट क्या है कि भाई जो हमारी लिम्फोसाइट्स है वो एंटीबॉडीज भी प्रोड्यूस करती है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पे अलग से स्टार लगा लेना, जहां जहां मैं स्टार लगवा रहा हूं। वैसे तो एक एक पॉइंट पूरे चार्ट का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एंटीबॉडीज भी प्रोड्यूस कौन सी सेल कराती हैं, लिम्फोसाइट्स। लास्ट हमारी मोनोसाइट्स कब एक्टिवेट होंगी दोस्तों, इनका मतलब कि फंक्शन क्या है, एक्टिवेट इन द सेंस कि भाई ये क्या फंक्शन कर रही हैं, फेगोसाइटोसिस। फेगोसाइटोसिस, फेगोसाइटोसिस कौन सी सेल करा रही है, मोनोसाइट्स। ये दो तरीके की सेल्स होती हैं, एक होती हैं फिक्स्ड और एक होती हैं जो हमारे ब्लड में रैंडमली घूम रही हैं। दो तरीके की हो गई, एक जो घूम रही हैं वो जा जाके जो भी ऐसा कोई फॉरेन पार्टिकल दिखेगा उसको एंगल्फ कर लेगी, फेगोसाइटोसिस करा देगी। फिक्स्ड कौन सी होती है, जैसे कि जिसका एग्जांपल क्या है, कप्फर सेल्स। कप्फर सेल्स कहाँ प्रेजेंट होती हैं, वो लिवर में प्रेजेंट होती है, वो कहीं नहीं घूम रही हैं, वो बस बेसिक कहाँ पे, लिवर में ही प्रेजेंट है, वो वहीं पे अपना फेगोसाइटोसिस का फंक्शन कर रही हैं। तो ये दो तरीके की हो गई। बाकी ये कंप्लीट हमने व्हाइट ब्लड सेल्स का पूरा चार्ट पढ़ लिया है। इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको मार्क करा चुका हूं, बता चुका हूं, बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट है। आज की क्लास दोस्तों इतनी ही रखते हैं, जल्दी ही सेकंड वीडियो में जरूर लाऊंगा और नॉन नर्सिंग पे भी हमारे DSSSB के लिए फोकस रखेंगे। आज की वीडियो पूरी देखने के लिए thank you so much. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस आएंगी। DSSSB या NORCET में आपका कुछ ना कुछ सहयोग जरूर देंगी ये वीडियोस कि भाई आपके कुछ नंबर सिक्योर हो रहे हैं, कहीं ना कहीं आपको हेल्प जरूर मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much for watching the video.